कुछ चीज़े मैं आपके सामने रखना चाहता हूं और मैं इसलिए रखना चाहता हूं क्योंकि एक गंभीरता से और बड़ी जिम्मेबारी से मैं कहता हूं कि इस दिल्ली में हमारी इस सरकार मुख्यमंतरी केजरीवाल उसके क्रैबिनेट पे मेरे इसाब से हत्या का मुकाद चलना चाहिए और क्यों करना चाहिए वो मैं तक थे आपके सामने रखता हूं जब हमारी सरकार थी कॉंग्रेस के सरकार थी शीला दिक्षिद जी की सरकार थी तो वह भी चाहते तो हर चीज़ फिरी कर सकते थे कोई दिक्कत नहीं थी भिजली फिरी कर देते पानी बास ट्र अस्पताल अगर हमने बनाए चार हजार से ग्यारा हजार बिस्तरों के तैयारिये कर सरकार की तरफ से कियो प्राइवट शेक्टर ने अलग की तो किसी कारण से की थी उसके आपने कभी इस्तहार नहीं देखे कभी लंबे-लंबे नमस्कार मैं मुख्यमंत्री बोल रहा हूं आपको फ्री बिजली पानी चाहिए था ना आपने हरवा दिया हमको कोई दिक्कत नहीं सलाम है आपकी कभी-कभी प्राथमिक्ताएं बदलती हैं आपको लगा कि नहीं बहुत हो गया विकास अब कुछ और रास्ते चलते हैं लेकिन उस समय जो 10-11 नए अस्पताल बन रहे द्वारका देख लीजे बुराडी देख लीजे माधीपूर देख लीजे तो मेरे पास एक पूरी लिस्ट है दिल्ली सरकार की मैं आपको लिस्ट क्या दिखाऊं पूरी लिस्ट है मेरे पास दिल्ली सरकार की इन दोनों कागजों में ये लिस्ट बनी हुई है कभी कोई च बनाया है ना उस पर काम शुरू किया है ना एक भी नया बेड हमने तयार किया है जो कुछ किया है पुरानी सरकारों ने किया है क्यों और विंद केजरीवाल कि क्यों हम आदमी पार्टी अगर यही 78009 बिस्तर बन गए होते 12-15 नए अस्पताल बन गए होते तो क्या कम से कम 500 500 जाने रोज नहीं बचती जिस तरीके का हाहा का दिल्ली में मिचाए खुश तो कम होता मैं यह नहीं कह रहा हूं कि बिल्कुल दिक्कत कम होती कोई नहीं कह सकता इतनी भयानाक बीमारी है कि कि कितने भी आप अस्पताल बना लेते ही बिस्तर बना लेते एक स्तर से जादा मने जीकाताती लेकिन दिक्कत कमाती है. अगर मुझे चार गिलास पानी दिन में चाहिए एक गिलास भी मिलता तो प्यासा नहीं मरता. दिद्ली में कम-कम सेकोडों जाने हजारों जाने बचती आपने अपनी राजनीती और अपने वोट के लिए ना केवल दिल्ली की राजनीती को सस्ता किया आपने लोगों की जिंदगी को सस्ता कर लिया और इसलिए मैं कहता हूं आप पर हत्या का मुकदमा चालना चालिए जितना भी कामाद हो रहा जितने भी आप नई बिस्त प्रेस कहते हो, रोज तो आप सरकार, पर सरकार पर दस रार प्रेस कॉनफरेंस करते हो, जब औक्षियन की दिग्धा ओड़ी थी, वो नहीं लगे, एक भी चिप्थी आपने लिखी, कि जिफरीवाल एक भी प्रेस कॉनफरेंस आप ने की. आप तो केवल अपनी अधिकारों पीछे भागते रहे कि मुझे LG से जादा अधिकार मिल जाएं, तो कि आपको सत्ता का लोब था सेवा का नहीं, सत्ता की जगे अगर आप कहते कि मुझे पैसे नहीं मिल रहे हैं, मेरे आठ सेंटर नहीं बन रहे हैं, तो मैं भी समझता ना कि नहीं विकास के प्रति आपकी थोड़ी बहुत तो कहटी वद्धता है, और आप खुद क्यों नहीं माना सकते थे सेंटर, जो मैंने आकड़े देखे, उसमें हिंदुस्तान में 80 सेंटर 200 करोर के करीब बन रहे थे, और 174 करोर तो आपने दिवाली के, जो इक दिवाली में कि खर्च कर रहे हो, हर दिन के इस्तहार पे आप कम से कम एक ऑक्सिजन का सेंटर बना थे, आपके चेहरे देखनी की आवशक्ता नहीं थी, आपकी अपील की दिवालों को आवशक्ता नहीं थी, आपके पैसे से उनकी सुभधाएं बनने की आवशक्ता थी, और मैं इस प्रिफंड की रादनीती बन गई है दिल्ली की हर वेवस्था चर्मरा रही है और चर्मराती रहेगी अभी तो जैसे मैंने का भारा सरकार का भी बहुत इसमें योगदान है अच्छा है आइटी बीपी के बहादुर सिपाईयों ने एक सेंटर खोल लिया जिसमें 500 बिस्तर मिल गए हैं आर्मी ने और डिया ने बढ़ी बहादुरी से अपने कुछ सेंटर खोले हैं जहां बहुत से हमारे बिमार जाने लगे हैं अगर यह सब नहीं होता तो क्या होता आम आदनी प पैसा इस चीज में लेकिन नहीं कि आपको विधायकों की तंखा बढ़ाने में एक महिना नहीं लगा पंद्रा दिन में आपने जहां पचास पचास जार मिलते थे हुआ चार चार पांट पांस लाग की आप लोग तंखाएं पार हैं और महिने आपके सेंटर बनाने के वो आपको नहीं दिखाई देता है यह सब चीज में आपने केद्रिवाल साहब आपने और आपकी पार्टी ने मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है अपनी सत्ता अपने सत्ता के लालच के लिए दिल्ली की लोगों की जिंदगी बेच दी है मैं आशा करता हूँ कि आने वाले समय में दिल्ली का नागरिक उठकर विकास मांगेगा जिंदगी मांगेगा सिर्फ आपकी सस्ती राजनीती में बहे दनी